नमस्कार आप देख रहे हैं जलको शेखावाटी न्यूज और मैं हूँ आपके साथ सिमा नाम देव शुरुवात करते हैं आज की खास खबरों से कर्टब्य भावना से मुख नहीं मोडते इसलिए राम भारत की उस भावना के प्रतीख है जो मानती है कि हमारे अधिकार हमारे कर्टब्यों से स्वयम सिंत हो जाते हैं इसलिए हमें कर्टब्यों के प्रती समत्मित होने की जरूरत है और संयोग देखिए हम्यारे सम्विधान की जिस मुलक प्रती पर भागवान राम मा सीता और लक्ष्मन जी का चित्र अंकित है सम्विधान का वो प्रुष्ट भी मौलिक अधिकारों की बात करता है यानि एक और हमारे सम्विधान अधिकारों की गारंटी तो साथ ही प्रभुराम के रूप में कर्टब्यों का सास्वत सांस्कृतिक बोद इसलिए हम जीतना कर्टब्यों के संकल्प को मजबूत करेंगे राम जैसे राज्य की संकल्पना उतनी ही साकार होती जाएगी साथियों आज़ादी के अमरित काल में देश ने अपनी विरासत पर घर्व और गुलामी की मान्सिक्ता से मुक्तिक आवाहन किया है ये प्रेना भी हमें प्रभुराम से मिलती है उन्होंने कहा था जन्नी जन्व भूमिश्च स्वर्गाद अपी गरियसी याने वो स्वनवाई लंका के सामने भी खील भावना में नहीं आए बलकि उन्होंने कहा कि मा और मात्रभुमी स्वर्ग से भी बढ़ करके है इसी आत्म मिस्वाद के साथ जब वो आयोध्या में लोट कर आते है तब आयोध्या के बारे में कहा जाता है नवगर निकर अनिक बनाई जनू धे अमरावती आई यानि अयोध्या की तुलना स्वर्ग से की गई है इसलिए भाई और बहनों जब राश्ट निर्मार का संकल्प होता है नागरिकों में देश के लिए सेवा भाव होता है तो भी और तभी राश्ट विकास की असीम उचाईयों को छूता है एक समय था जब राम के बारे में हमारी संस्कृति और सब्विता के बारे में बात करने तक से बचा जाता था इसी देश में राम के अस्तित्व पर प्रस्चिन लगाए जाते थे उसका प्रणाम क्या हुआ? हमारे धार में संस्कृति और नगर पीछे छुड़ते चले गए हम यहीं अज़द्धा के राम गाट पर आते थे तो दूर्दसा देखकर मंदू की हो जाता था काशी की तंग हाली वो गंदगी और वो गलियां परेशान कर देती जिन स्थानों को हम अपनी पहचान का अपने अस्तित्व का प्रतीग मानते थे जब वहीं बदहाल थे तो देश के उत्थान का मनोबल अपने आप तूड़ जाता थे साथियों बिते आठ वर्षों में देश ने हिन भावना की इन बेडियों को तोड़ा है हमने भारत के तिल्थों के विकास के इत समगर सोथ को सामने रखा है हमने राम मंदीर और काशी विश्मनाद धाम से लेकर केदानार और महा काल महा लोग तक गंदोर रुपेच्छा के शिकार हमारी आस्था के स्थानों के गवरों को पुनरजिवित किया है एक समगर प्यास कैसे समगर विकास का जरिया बन जाता है आज देश इसका साक्षी है आज अवे उध्या के विकास के लिए हजारों करोड रुपेज़ की नई जोज़नाय शुरू की गई है सडकों का विकास हो रहा है चोराहों और घाटों का समद्री करण हो रहा है नए इन्ट्राक्र्सक्टर मन रहे हैं यानि अयोद्धा का विकास नए आयाम चूरा है अयोध्या रेलवेश्टेसन के साथ साथ वर्ल क्लास ऐरपोर्ट का निर्मान भी किया जाएगा यानि कनेक्टिविटी और अंतराष्य परियेटन का लाथ इस पूरे छेत्रों पे मिलेगा अयोध्या के विकास के साथ साथ रामायर सरकीट के विकास पर भी काम चल रहा है यानि अयोध्या से जो विकास अभ्यान शुरू हुआ उसका विस्तार आसपास के पूरे छेतर में होगा साथियों इस सांस्कृतिक विकास के कई सामाजी और अंतराष्टे आयाम भी है सुंग वेरपुर्धाम में निशाद राज पार का निर्मान किया जा रहा है यहां बगवान, राम और निशाद राज की 51 फिर उची कांच से प्रतिमा बनाई जा रही है यह प्रतिमा रामायर के उस सर्वस समावेशी संदेश को भी जन जन तक पहुचाएगी जो हमें समानता और समरस्ता के लिए संकल्प बद्द करता है इसी तरह अयोध्या में फिन हो मेमोरियल पार्क का निर्मान किरा गया है यह पार्क भारत और दक्षिन कोरिया अंतराच्चे समंदों को प्रगाट बनाने के लिए दोनों देशों के सांस्कृतिक रिस्तों को मजबूत करने का एक माध्यम बनेगा अब कल्पणा कर सकते हैं इस विकात से परियेटर की इतने संभावनाओं से युवाओं के लिए रोजगार के कितने अवसर पैदा होंगे सरकार ने जो रामा एन एक्ष्प्रेस ट्रेंग चलाई है वो स्पिरिचल टूरिजम की दिशा में एक बहतरीन शुरुवाब है आज देश में चार धाम प्रोजेक्ट हो बुद्ध सरकीद हो या प्रसाद योजना के तहट चल रहे विकास कार्य हो हमारे ये सांस्कृतिक उतकर्ष नए भारत के समग्र उत्थान का स्री गणेश है साथियों आज आयोध्या नगरी से मेरा पुरे देश के लोगों के लिए एक प्राथ्रा भी है एक नम्र निवेदन भी है अयोध्या भारत की महान सांस्कुति विरासत का प्रतिमीम है राम अयोध्या के राजकुमार थे लेकिन आराज्द्य वो पूरे देश के है उनकी प्रेणा उनकी तब तपस्या उनका दिखाया मार्ग हर देश वासी के लिए है भगवान राम के आदर्शों पर चलना हम सभी भारतियों का कर्तब्य है उनके आदर्शों को हमें निरंत जीना है जीवन में उतारना है और इस आदर्श पर्थ पर चलते हुए आयोध्या वास्योग पर दोहरा दाईत्व है आप कोई डबल रिस्पोंसिबिलिटी है मेरे अध्या के भाई यो बेनो वो दिन दुर रही जब विश्व भर से यहां आने वालों की संख्या अने गुना बढ़ ज़ाएगी जहां कण कण में राम व्याक्त हो वहां का जन जन कैसा हो वहां के लोगों का मन कैसा हो यह भी उतना ही एहम है जैसे राम जी ने सब को अपना पन दिया वैसे ही अयो द्यावाशियों को यहां आने वाले प्रतेग व्यक्ति का सागत अपनत्व से करना है अयो द्या की पहचान कर्तब के नगरी के तौर पर भी बननी चाहिए अयो द्यावाशियों सबसे स्वच्छ नगरी हो यहां के रास्ते चोड़े हो सुन्दरता अप्रतीम हो इसके लिए योगी जी और उनके सरकार दिर्गतरस्टे के साथ अने प्रकल्पों को आगे बढ़ा रही है प्रयास कर रही है लेकिन इस प्रयास में अयो द्या के लोगों का साथ और बढ़ जाएगा तो अयो द्याजी की दिव्यता भी और निखर जाएगी मैं चाहूँगा कि जब भी नागरीक मरियादा की बात हो नागरीक अनुशासन की बात हो अयो द्या के लोगों का नाम सबसे आगे आए मैं अयो द्या की पुन्ड भूमी पर प्रभुसी राम से यही काम्या करता हूं कि देश के जन जन की करतब्य सक्ती से भारत का सामर्त सिखर तक पहुँचे नए भारत का हमारा स्वप्ण मानवता के कल्यान का माध्यम बने इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं एक बात फिर सभी देश बाचियों को दिपावली की बहुत बहुत बधाई देता हूं आप सभी को बहुत बहुत धनवाद बो सियावर राम चंद्र की सियावर राम चंद्र की सियावर राम चंद्र की दन्यवाद जी